नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रृंगार और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस चैनल में, जहां पर हम ऑटोमोबाइल संबंधित काफ़ी सारी बातें करते हैं, काफ़ी सारी ऐसी टेक्निक्स को जानते हैं जो कि गाड़ियों में आपकी होती है। जैसे कि हमने गाड़ियों के बारे में काफ़ी सारी चर्चाएं की हैं पहले भी। आज हम जो टॉपिक उठाकर लाए हैं वो है ABS, यानी कि एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम। तो ये कैसे काम करता है, कैसे ये आपको ब्रेकिंग में सहायता देता है, क्या ये एक्चुअली ब्रेक होता है कि जो आपकी गाड़ी को रोकता है या फिर ये ब्रेक में सहायक एक चीज़ होती है। तो ये सारी बातों को हम जानेंगे, कंस्ट्रक्शन क्या है, वर्किंग ये कैसे करता है, किन प्रिंसिपल्स पे काम करता है, सारी चीज़ें जानेंगे। लेकिन इसके पहले अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस प्रकार के वीडियोज़ हम आगे भी आपके लिए लाते रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं इसके इंट्रोडक्शन से। ABS क्या है एक्चुअली, इसका नाम ऐसा होता है एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम। अब ये क्यों दिया गया है, ऐसे तो इसको इसको और भी एक नाम से जाना जाता है जो कि है एंटी स्किड ब्रेकिंग सिस्टम, मतलब कि स्किड करने से, स्लिप होने से आपकी गाड़ी को बचाएगा। अब ये क्यों रखा गया है, क्योंकि ये क्या करेगा, जब भी आपकी गाड़ी अगर स्लिप होने वाली, स्किड होने वाली है तो आपकी गाड़ी के जो ब्रेक्स हैं उनको रिलीज़ कर देगा ताकि आपकी गाड़ी थोड़े से मोशन में आ जाए। अब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जब भी आप गाड़ी का ब्रेक लगाते हैं, देखिए जब भी गाड़ी चल रही है तो जो गाड़ी का व्हील एरिया है, जो ज़मीन से टकरा रहा है, जो जहाँ से फ्रिक्शन मिल रहा है, वो बहुत कम एरिया होता है, बहुत ही ज़्यादा कम एरिया होता है। अब क्या होगा, जैसे आपने ब्रेक अप्लाई किया तो वो पर्टिकुलर एरिया अगर फिसलने लगा व्हील का, इसका मतलब फ्रिक्शन लॉस वहाँ पर हो रहा है। तो क्या करता है ABS कि उसको थोड़ा सा मूवमेंट देता है ताकि जो है ज़्यादा एरिया ज़मीन के उसमें आ सके, दूसरा अलग एरिया आ सके। तो थोड़े थोड़े मोशन देने से, थोड़ी थोड़ी देर में ब्रेकिंग करने से, थोड़े थोड़े मोशन देने में ये चार से पाँच सेकंड का काम होता है, जिसमें बहुत बार ये चीज़ रिपीट होती है कि मोशन दिया फिर ब्रेक लगाया, मोशन दिया ब्रेक लगाया, तो उससे आपकी गाड़ी का डिस्टेंस भी कम हो जाता है रुकने का और काफ़ी सारे फ़ायदे मिल जाते हैं। सो अगर आप इसे समझना चाहते हैं अच्छे से तो आपको बहुत पुरानी गाड़ियों में देखना होगा, जैसे कि पुरानी जो गाड़ियाँ आती थी, मान के चलिए जिनमें ABS नहीं हुआ करता था, बाइक की छोड़िए कार की बात करते हैं, जिनमें ABS नहीं हुआ करता था, तो उनको रोकने के लिए काफ़ी सारे चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती थी। आप पुराने ड्राइवर से बात पूछ सकते हैं, क्या किया जाता था कि अगर आप मान के चलिए सत्तर से अस्सी की स्पीड में चल रहे हैं तो सबसे पहले आपको गाड़ी की स्पीड कंट्रोल करनी होती थी। क्लच दबाने से पहले ज़्यादातर हम आमतौर पर क्या करते हैं कि क्लच दबाते हैं, ब्रेक दबाते हैं साथ में और स्पीड को कंट्रोल कर लेते हैं, ब्रेक लगा देते हैं। बट पुरानी गाड़ियों में ऐसा नहीं हुआ करता था, उसमें क्या आपको पहले स्पीड कम करनी होती थी, उसके बाद जब एक सर्टेन स्पीड पर चीज़ गाड़ी जो है आपकी आ गई, उसके बाद आप क्लच अप्लाई करते थे, फिर धीरे से आपकी गाड़ी का ब्रेक पेडल अप्लाई करते थे। क्लच पूरा दबाने के बाद जब आप ब्रेक अप्लाई कर दिया, जब गाड़ी खड़ी हो गई, जब पोजीशन में आ गई कि भाई अब खड़ी हो गई गाड़ी, तब आपको थोड़ा सा ब्रेक रिलीज़ भी करना पड़ता था ताकि आपको एक शॉक ना पड़े, जाके आपको एक झटका ना पड़े गाड़ी में। तो ये भी चीज़ की जाती थी ABS ना होने की वजह से, ताकि गाड़ी का जो है मोशन जब रुका एकदम से तो गाड़ी क्या करती थी, थोड़ी सी आगे की तरफ पुश होती थी और सभी लोग जो बैठे हुए थे उस उनको एक झटका मिलता था।
बट ABS के आने के बाद क्या हुआ, ये चीज़ भी स्मूथ कर दी गई। आपको इतना ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता है, आप डायरेक्टली ब्रेक अप्लाई करते हैं और गाड़ी को जैसे रोक देते हैं, उसके बाद आपको कोई रिलीज़ करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं ABS में, ये आपकी व्हीकल के जो ब्रेकिंग है इसको स्मूथ भी बनाता है। सो, अगर देखा जाए तो काफ़ी सारे इसके फ़ायदे हैं, जैसे कि एक तो ब्रेकिंग को स्मूथ इसने बना दिया, दूसरा स्टीयर जब आप कर रहे हैं, जब आपकी गाड़ी को आप टर्न ले रहे हैं या फिर मोड़ रहे हैं या फिर आप लेन चेंज करना चाह रहे हैं, उस समय में भी ABS बहुत सहायता देता है। और भी इसके फ़ायदे हैं, जैसे कि ब्रेकिंग डिस्टेंस को कम करना है, गाड़ी को फिसलने से बचाना है, एक्सीडेंट्स में काफ़ी ज़्यादा ये हेल्पफुल हो जाता है कि एक्सीडेंट नहीं हो पाते हैं, उनको प्रिवेंट कर लेता है। तो अब सबसे पहले जानते हैं कि स्टीयरिंग में कैसे मदद करता है। देखिए, आपकी गाड़ी जब भी चल रही है तो उसमें दो प्रकार के जो व्हील है, आप तो खैर मोशन में आप तो रहेंगे ही, बट व्हील के ऊपर दो प्रकार के फोर्सेस लगते हैं। एक तो दो प्रकार की वेलोसिटीज़, एक्चुअली मैं कहूँगा वेलोसिटीज़ लगती है। एक तो रोटेशनल वेलोसिटी चल रही है उसकी, जो कि उसको घुमा रही है, जो कि व्हील को वेलोसिटी में होना पड़ेगा, एक रोटेशनल वेलोसिटी है। साथ में एक ट्रांसलेशनल वेलोसिटी होती है जो कि उसको आगे की तरफ मूव करती है। तो दो प्रकार के मूवमेंट व्हील में होते रहते हैं, एक आगे की तरफ और एक रोलिंग मूवमेंट। तो इन दोनों का जो सम होना चाहिए वो होना चाहिए ज़ीरो, मतलब कि एक दूसरे को सेटिस्फाई करनी चाहिए, एक दूसरे को ये दूसरे के बराबर होनी चाहिए और विपरीत होनी चाहिए किसी भी गाड़ी के मूवमेंट के लिए। अब जब आप स्टीयर करते हैं और उस समय अगर आपने ब्रेक लगाया, मान के चलिए आपने सामने गाड़ी के सामने कोई चीज़ देख ली, कोई ऑब्जेक्ट देख लिया, अब आप क्या कर रहे हैं, वहाँ से स्टीयर करके निकलना चाहते हैं, तो थोड़ा सा आप ब्रेक अप्लाई करते हैं। ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि आपने स्टीयर कर दिया, ब्रेक लगा दिया, तो, तो आपने रोटेशनल वेलोसिटी है वो तो ज़ीरो कर दी ब्रेक लगा के, गाड़ी का टायर हो गया लॉकअप। अब जब ये लॉक हो गया है तो आप देखिए ट्रांसलेशनल वेलोसिटी तो ऑन है अभी भी, गाड़ी तो आगे की तरफ मूव कर ही रही है, लेकिन आपने रोटेशनल वेलोसिटी रोक दी, जिसकी वजह से गाड़ी आगे की तरफ स्किड करेगी, या फिर आपने उसको डायरेक्शन दे दो उस तरफ स्किड कर जाएगी, या फिर पूरी की पूरी घूम जाएगी 90 डिग्री एंगल पर। सो, इसके लिए इस समय क्या करता है ABS, यहाँ पर भी ध्यान देता है कि भाई कहीं व्हील लॉक तो नहीं हो गया, आपने कितना फोर्स अप्लाई किया उसके अकॉर्डिंग कितना फोर्स व्हील पर लगा हुआ है। तो इस चीज़ को मॉनिटर करके वहाँ पर फिर ABS क्या करेगा, जैसा कि मैंने पहले बताया था ABS का काम वो ब्रेक को पकड़ता है, रिलीज़ करता है, पुश करता है, रिलीज़ करता है। तो जैसे उसने प्रेशर दिया था थोड़ा सा रिलीज़ करेगा ताकि थोड़ा सा मूवमेंट मिले। अब आपने चूंकि रोलिंग वेलोसिटी दे दी व्हील्स को, तो वो इक्वल करेगी ट्रांसलेशनल वेलोसिटी के साथ और व्हील थोड़ा सा मूव करेगा, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी को एक ग्रिप मिल जाएगी और आप टर्न भी ले पाएंगे अच्छे से। तो ये यहाँ पर ग्रिप का काम आ जाता है, यहाँ पर जो है टर्न के समय भी आपको मदद देता है ABS. अगर ठीक से देखें तो फिसलन भरी जो सड़कें होती हैं, मान के चलिए कहीं पर ऑयल गिर गया है या फिर बरसात के दिनों में जो है ज़्यादातर रोड्स जो है गीली हो जाती है, उस समय में भी ABS आपकी ऐसी इसी प्रकार से सहायता करता है कि जैसे आपने ब्रेक अप्लाई किया, मान के चलिए रोड में कुछ पैचेस है जहाँ पर पानी भरा हुआ है या फिर मतलब हल्के हल्के पानी भरा हुआ है या फिर ऑयल वहाँ पर गिर गया है, अब वहाँ पर तो फिसलन हो जाएगी, आप गाड़ी जैसे लेकर जाएंगे वहाँ पर, आपने लगाया ब्रेक। अब मान के चलिए दो टायर्स आपके जो हैं वो गीले हो गए ऑयल से, तो वो उनमें तो वैसे भी फ्रिक्शन थोड़ा सा लॉस हो ही जाएगा। जैसे आपने ब्रेक लगाया तो क्या होता है, गाड़ी मतलब आड़ी टेढ़ी मूव करने लग जाती है, गाड़ी एक सीधी रेखा में नहीं चल पाती या फिर ब्रेक सीधा नहीं लग पाता, क्योंकि फ्रिक्शन लॉस दो टायर्स पे है।
जब आपने ब्रेक लगाया तो उन पर तो फोर्स चला गया, वो तो लॉक हो गए, लेकिन बाकी दो व्हील्स ने लॉक होने से मना कर दिया क्योंकि उनके पास फ्रिक्शन था, थोड़े से वो आगे जाकर ही लॉक होंगे। तो इस समय पे स्थिति ख़राब होती है, तो वहाँ पर भी ABS मॉनिटर करता है कि भाई किस, यहाँ पर एक्चुअली ईबीडी का भी काम आ जाता है, इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन एक चीज़ होती है, उसके बारे में हम कभी और बात करेंगे। बट ABS भी यहाँ पर इस प्रकार से काम करता है कि वो मॉनिटर करता है कौन से व्हील कितनी स्पीड पर चल रहे हैं और कितने जल्दी कौन सा व्हील लॉक हो गया है। तो उस चीज़ में भी वहाँ पर रिलीज़ मिलेगा थोड़ा सा ब्रेक फोर्स को, ताकि व्हील जो है अपनी स्पीड पे चल के आराम से रुक सके। तो इस प्रकार से भी ABS काम करता है। अब आप कहेंगे कि यार अगर ये ब्रेक लगाने के बाद छोड़ रहा है, लगाने के बाद छोड़ रहा है, तो ऐसे तो ब्रेकिंग डिस्टेंस बढ़ जाएगा, मतलब आप यहाँ से ब्रेक लगाएंगे तो लगते लगते, या फिर हम मैनुअली भी ये चीज़ कर सकते हैं। बिल्कुल, अगर आपकी गाड़ी में ABS नहीं है तो आप मैनुअली भी ये चीज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत कम सेकेंड्स में बहुत जल्दी जल्दी ABS जो है ये काम करता है कि थोड़ा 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 प्रेशर अप्लाई करता है, रिलीज़ करता है, अप्लाई करता है, रिलीज़ करता है। ये चीज़ अगर आप मैनुअल करना चाहेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी, उसके बाद आप ये कर सकते हैं। कैसे ब्रेकिंग डिस्टेंस कम करता है उसकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। मान के चलिए आप चल रहे हैं सिक्सटी की स्पीड पर, आपने लगा दिया ब्रेक, सडन ब्रेक लगा दिया, तो गाड़ी क्योंकि एक वेलोसिटी में उसका एक खुद का एक भार है, उसकी वजह से वो आगे की तरफ फिसलती हुई जाएगी। बट अगर आप ABS लगाते हैं तो ABS क्या करेगा, उसको थोड़ा सा ब्रेक देगा तो थोड़ी सी मूवमेंट उसकी कम होगी, थोड़ी सी स्पीड कम होगी, स्पीड कम होगी, धीरे धीरे स्पीड कम करके ये एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर गाड़ी को रोक देगा। तो बहुत सारे सर्वे करने के बाद ये पता चली है बात कि भाई अगर गाड़ी स्किड कर जाती है, अगर गाड़ी फिसलती हुई जाती है तो भी ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर लेती है अगर आप ABS लगाते हो तो उसकी अपेक्षा। तो ABS वाले डिस्टेंस जो है हमेशा कम होते हैं। तो ABS काफ़ी अच्छी चीज़ होती है, एक सिक्योरिटी डिवाइस, एक सेफ्टी डिवाइस आप इसे कह सकते हैं गाड़ी के अंदर। अब जान लेते हैं कि इसका कंस्ट्रक्शन किस प्रकार से होता होगा, मतलब क्या ऐसी चीज़ है जो कंट्रोल कर लेती है बार बार, आप क्या आप पैर पर फील कर सकते हैं। बिल्कुल, जब आप ABS लगाते हैं, जब आप ब्रेक लगाते हैं तो आप फील कर सकते हैं कि ABS की वर्किंग हो रही है नहीं। थोड़ा बहुत पंप आप यहाँ पर महसूस करेंगे जब भी आप ब्रेक लगाएंगे, आपके ब्रेक पेडल पर भी महसूस होता है कि रिलीज हो रहा है। ओके, कंस्ट्रक्शन इसका कैसा होता है, देखिए चार मेन कंपोनेंट्स इसमें होते हैं। एक तो व्हील स्पीड सेंसर होता है कि जो व्हील स्पीड होती है उसको सेंस करते रहे, मॉनिटर करते रहे कि भाई कि, किस व्हील पर कितनी स्पीड अभी चल रही है, कहीं कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, ये चीज़ मॉनिटर होती रहती है। दूसरी चीज़ होती है वॉल्स, जो कि जिनसे कि फ्लूइड होकर गुजरेगा। तीसरी चीज़ होती है पंप, जो कि पंप करेगा, जब भी आप प्रेशर अप्लाई करेंगे तो उस पंप से होकर के फ्लूइड जाएगा ब्रेकिंग के लिए, जैसे आपने सुना होगा हाइड्रोलिक ब्रेक्स आज के समय में होते हैं। और चौथा नंबर होता है कंट्रोलर। कंट्रोलर का मतलब आप ईसीयू से समझ सकते हैं, जो गाड़ी का मेन दिमाग जो कहा जाता है कि ईसीयू यानी इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट। तो ये होता है ईसीयू। सारे जो डेटा है जो भी सेंसर्स के थ्रू आते हैं ये ईसीयू कंट्रोल करता रहता है, चेक करता रहता है, मॉनिटर करता रहता है। जब आपने ब्रेक अप्लाई किया तो इसे पता होता है कि यार किस प्रकार से लॉक हो रहा है। अगर ये देखेगा कि हाँ आपने ब्रेक लगा दिया, गाड़ी के टायर्स लॉक हो गए हैं बट गाड़ी अभी भी मूवमेंट में है, तो ये रिलीज़ करने का आदेश देगा और फिर ब्रेक थोड़े से रिलीज़ होंगे ताकि आपकी गाड़ी को स्मूथ जो है ब्रेकिंग मिले। सो, अब बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होता है, बहुत बार देखा गया है कि कई बार गाड़ियों में आप बैठते हैं ABS लाइट ऑन होता है तो लोग सोचते हैं कि यार ब्रेक तो ख़राब नहीं हो गया। तो इसका भी एक सॉल्यूशन है, इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए ABS जो होता है वो ब्रेकिंग के लिए, ब्रेकिंग को हेल्प करने का एक सिस्टम है, वो ब्रेक्स नहीं होते हैं एक्चुअली। देखिए एक सिस्टम है anti locking braking system, जो ब्रेक्स को लॉक नहीं होने देता है, जो व्हील्स को लॉक नहीं होने देता है। ये सिर्फ सेफ्टी सिस्टम होता है, ब्रेक्स नहीं होते। अगर आपकी गाड़ी का ABS लाइट ऑन है मतलब कि ABS वर्क नहीं कर रहा है, बट आपकी गाड़ी के ब्रेक्स चालू है। अगर ब्रेक्स में कुछ प्रॉब्लम होगा तो ब्रेक के लिए भी वहाँ पर एक फंक्शन होगा जो कि इंडिकेट करेगा आपको कि ब्रेक खराब हो गए। बट ABS चालू होना मतलब ब्रेक को आप फंक्शन कर सकते हैं, ब्रेक आप चला सकते हैं, बट उतनी स्मूथनेस आपको नहीं मिलेगी, उतना अच्छा जो फंक्शन जो आ, कार का है वो नहीं मिलेगा। जैसे मैंने बताया कि आप गाड़ी रुकने के बाद आपको थोड़ा सा रिलीज़ करना होगा, मैनुअली थोड़ी देर आपको ऑपरेट करना होगा, बट जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप उसे सर्विस सेंटर पर लेके जाइए, पास वाले गराज पर लेके जाइए और ठीक करा लीजिए। क्या होता है कभी-कभी अगर ब्रेक फ्लूइड में कमी आ जाती है तो भी ये चीज़ दिखाई जाती है, प्रेशर अगर कम हो जाता है वहाँ पर तो भी ABS का जो लाइट ऑन हो जाता है कि ABS अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहा है। तो ये आपके फ़ायदे में हो सकती है कि अगर ABS का लाइट ऑन है मतलब कुछ ना कुछ खराबी है, आप एक बार चेक करा लीजिए। सो ये थी दोस्तों ABS की बातें। इसके साथ जुड़ी हुई जो चीज़ें जैसे ब्रेक असिस्ट क्या होता है, ईबीडी क्या होता है, इनके बारे में मैं आगे वीडियो बना देंगे। अगर आप चाहते हैं इनके बारे में विस्तार से जानना तो प्लीज़ कमेंट में लिख दीजिए, तो हम इसके अकॉर्डिंग फिर एक वीडियो ला देंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।